हे गाइस, आज हम स्टार्ट करते हैं अफेयर सीरीज एपिसोड सेवन के नेक्स्ट Spoiler के साथ। आंटी वी की ये बातें सुनकर प्लैंक की आंखों से लगातार आंसू बहने लगे और ये सोचकर घुटन होने लग गई कि मैं अपनी बहन के साथ फिजिकल रिलेशन बना लिया, ऐसा नहीं हो सकता। रात के बारह बज गए, लेकिन प्लैंक घर वापस नहीं गई। वो रोड साइड बैठी आंटी वी की कई बातों के बारे में सोचे जा रही थी। इस दौरान वॉन उसे अनगिनत बार कॉल और मैसेजेस कर चुकी थी, लेकिन प्लैंक उसे जवाब नहीं दे रही थी। अंत में प्लैंक ने घर लौटने का फैसला किया, ये सोचकर कि वॉन शायद काम पर होगी, लेकिन जैसे ही उसने दरवाज़ा खोला, सामने वॉन गुस्से में सोफा पर बैठी मिली। तुम कहाँ थी? वॉन ने गुस्से से पूछा। मुझे लगा तुम काम पर होगी वॉन। मैं नहीं गई, तुमने फ़ोन नहीं उठाया, मैसेजेस पढ़े और जवाब नहीं दिया। क्या तुम मेरी मॉम के साथ थी? हाँ। तुम मेरी माँ की बात पर विश्वास क्यों कर रही हो? वो झूठ कह रही हैं। और तुम इतनी श्योर कैसे हो वॉन? प्लैंक ने चीखते हुए कहा। तुम सब कुछ पहले से जानती थी कि हम। इससे आगे प्लैंक कुछ कह नहीं पाई। बहनें हैं? वॉन ने सेंटेंस को पूरा किया। हाँ, प्लैंक ने अपनी नज़रें नीचे करते हुए कहा। तुमने कहा था चाहे कुछ भी हो तुम मुझे नहीं छोड़ोगी, वॉन ने कहा। लेकिन ये अलग है, हमारे पिता एक ही हैं और इस वजह से हमारा रिश्ता ये गलत है। प्लैंक बस इतना ही कह पाई। तो वॉन कहती है, हम बहनें नहीं हैं। प्लीज़ वॉन सच्चाई को मान लो, प्लैंक कहती है। वॉन ने हंसकर कहा, तो अगर हम बहनें हैं भी तो क्या हम बच्चे तो नहीं पैदा करने वाले? प्लैंक इस बात को बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी और उसे बहुत अजीब फील हो रहा था। तो वॉन कहती है, हम ऑलरेडी कितनी बार फिजिकल रिलेशन बना चुके हैं, अब उसका क्या करना है फिर? तो प्लैंक रोती हुई वहां से जाने लगती है। तभी वॉन उसका हाथ पकड़ लेती है और कहती है, क्या तुम फिर से भाग रही हो? तो प्लैंक कहती है, चाहे मैं तुमसे कितना भी प्यार करूं, लेकिन मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती कि हम बहनें होने के बाद इस तरह से। वॉन बहुत रो रही थी ये कहते हुए कि तुमने मेरा विश्वास ना करके मेरी माँ का विश्वास किया, वो भी बिना किसी सबूत के। ये बात ने मेरे दिल को तोड़ दिया है। तुम्हें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है प्लैंक, मैं ही जाती हूँ। और ये बोलकर वॉन मेन डोर से चली जाती है। वॉन को गए काफ़ी घंटे हो चुके थे। प्लैंक ने फिर भी सोचा कि कुछ भी हो लेकिन मैं अब यहाँ नहीं रह सकती। मुझे नहीं पता मैं वॉन के बिना कैसे जी पाऊंगी, लेकिन इस वक्त उससे अलग होना ही सबके लिए बेहतर होगा।
सुबह जब प्लैंक अपना सूटकेस लेकर निकल रही थी, तभी बिल्डिंग रिसेप्शनिस्ट ने उसे एक चिट्ठी दी जो वॉन की तरफ से थी। उसके अंदर डीएनए रिपोर्ट थी जो बता रही थी कि वो दोनों बहनें नहीं हैं। साथ ही लेटर था, उसमें लिखा था, प्लैंक, तुम तेरह साल पहले मुझे छोड़कर चली गई थी, मुझे अकेला छोड़ दिया था और तुम्हारी चिट्ठी पढ़ने के बाद जैसे मेरी ज़िंदगी ख़त्म सी हो गई थी। मुझे नहीं पता ये एक इत्तेफाक है या नहीं, लेकिन मैं ये चिट्ठी चार बजे सुबह लिख रही हूँ, आंसुओं के साथ, वही वक्त जब तुमने मुझे छोड़ा था। मैंने कभी नहीं सोचा था कि ऐसी चिट्ठी मैं कभी तुम्हारे लिए लिखूंगी। मैंने तुमसे तब से प्यार किया है जब से होश संभाला। पता नहीं ये कैसा प्यार था, लेकिन मुझे तुम्हारी ज़रूरत थी अपनी ज़िंदगी में। तुम्हारा मुस्कुराना देखकर मैं खुश होती थी, तुम्हारे साथ रहकर मुझे सुकून मिलता था। जब मुझे एहसास हुआ कि तुम किसी और के साथ डेट करने लगोगी तो मैं जलन महसूस करने लगी। मुझे एहसास हो गया था उस वक्त कि मैं तुम्हें किस तरह से प्यार करती हूँ। लेकिन तुम प्लैंक थी, मेरे मालिक की बेटी, तुम मेरी पहुँच से बाहर थी और एक औरत थी, फिर भी मैं तुम्हारे आसपास रहकर खुश थी। मैंने अपने जज्बात कभी जाहिर नहीं किए। कभी-कभी हम मजाक करते, लेकिन कभी कुछ नहीं हुआ क्योंकि ये मुमकिन नहीं लगता था। लेकिन ये मुमकिन था, मैं समझ गई थी तुम भी मेरी तरफ खिंच रही थी। लेकिन तुम प्लैंक थी जो कभी ये मान नहीं सकती थी कि तुम्हें लड़कियां पसंद हैं, खासकर अपनी सबसे अच्छी दोस्त। तुमने हमेशा बहाने बनाए मुझे दूर रखने के लिए। फिर तुमने मुझे एक और आदमी एक के हाथों दे दिया। मैंने उस आदमी से शादी की जिससे तुमने चुना, सिर्फ इसलिए कि मुझे लगा तुम शादी में आओगी। ये सब इसलिए था क्योंकि मैं तुमसे प्यार करती थी। जब हम फिर मिले तो मुझे लगा मेरी दुआ कबूल हुई थी, लेकिन मैं एक बात भूल गई थी जो मुझे पहले से पता थी कि माँ ने कहा था कि तुम मेरी बहन हो। पहली बार ये सुनकर मुझे अजीब लगा। मुझे लगा मेरी माँ लालची थी, उसने मेरे पापा को पाया था लेकिन वो तुम्हारे पापा को भी चाहती थी। उन्होंने मुझे अपनी बेटी बनाया और तुमसे नफरत करने की वजह खोजी। लेकिन मुझे ये बात याद आई और डर लगने लगा कि कहीं तुम सच में मेरी बहन तो नहीं। बहुत देर तक मुझे हिम्मत नहीं हुई डीएनए टेस्ट करवाने की। क्या होगा अगर रिजल्ट मैच कर गया? पहले तो मुझे लगा कि जो भी हो फ़र्क नहीं पड़ता, मैं तुमसे प्यार करती थी, तुम मेरी बहन भी होती तो भी मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन मैंने सच जानने का फैसला किया और अब तुम रिजल्ट देख सकती हो, हम बहनें नहीं हैं। मैंने तुम्हें ये क्यों नहीं बताया, तुम ये सोच रही होगी, क्योंकि कोई वजह नहीं थी। अगर मैं तुम्हें बताती कि हम बहनें नहीं हैं तो तुम और उलझन में पड़ जाती। तुमने मेरी माँ पर विश्वास किया, मेरे ऊपर नहीं, जबकि मैं तुमसे सबसे ज़्यादा प्यार करती थी। ये डीएनए रिपोर्ट इस बात का सबूत है कि हम रिश्तेदार नहीं हैं और ये भी सबूत है कि सिर्फ मैंने तुम्हें बिना किसी शर्तों के प्यार किया है।
मुझे नहीं पता तुम ये पढ़ने के बाद कैसे महसूस करोगी। शायद तुम मुझे अब भी नहीं मानोगी, क्योंकि ये वॉन ने कहा, जिस पर तुम विश्वास नहीं करती। वही वॉन जो तुमसे प्यार करती थी और करती रहेगी। जब तुम्हारा प्यार तुम्हें छोड़ कर जाता है तो वो दर्द क्या होता है, मैं वो तुम्हें महसूस करवाना चाहती हूँ। शायद जब तुम ये पढ़ो, मैं यहाँ ना रहूँ। ये तुम्हारे लिए एक सबक है। Good bye. वॉन की लिखी चिट्ठी प्लैंक के हाथों से गिर गई। उसका दिल टूट गया। गिल्ट के कारण वो ज़मीन पर गिर गई, आंसुओं के साथ। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। वॉन के अलविदा का क्या मतलब है? क्या वो सच में अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर रही है? नहीं, वो डॉक्टर है, उसके पास जिम्मेदारियां हैं। उसने सिर्फ मुझे सबक सिखाने के लिए सब लिखा है। ऐसे अनगिनत सवाल प्लैंक के दिमाग में चल रहे थे। अपने आप को संभालते हुए प्लैंक वॉन को ढूंढने निकल जाती है, ये कहते हुए, तुम मुझे छोड़कर नहीं जा सकती वॉन, मैं तुम्हें जाने ही नहीं दूंगी। इस Spoiler के लिए बस इतना ही गाइस, और बहुत जल्द हम मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड के स्पॉयलर्स के साथ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो please like, share and subscribe to my channel. Thank you.